आज हम बनाने जा रहे हैं साबू दाने की सौधिष्ट और कुरकरी पकोड़ी जो की ब्रत में भी खाये जा सकता है और ऐसे अकर आपको पसंद आ रहा है तो आप नास्ते में भी खा सकते हैं देखिए कि इसमें क्या-क्या लगता है ये मेरे पास चार-पांथ बड़े आलू हुआ है फिर दोट कटी हुई टमाटर है और एक खरी मिर्च है क्योंकि हमारे आपको दीखा नहीं खाता है इसलिए मिर्च को हम एक ही डालेंगे यह जीरा कि यह नमक कि लाल मिर्च बूली धनिया और यह तीन घंटे हमने रखी थी साबू दाने जो कि आप फूर के बढ़ हम प्लेट ले रहे हैं इसमें हम आलू को मैश करेंगे देखिए आप लोग जब भी मन हो ज्यादाना वक्त लगता है बहुत ही जल्द बनता है और खाने में बहुत ही लजीज रखता है फिर इसमें हम साबू दाने को एड़ करेंगे इसमें हम डालेंगे जीरा हाफ स्पून भूनी हुई धनिया हाफ स्पून लाल मिर्स स्वादा निसार हम भी थोड़ा सा वन फोर्थ डाल रहे है नमक स्वादा निसार टमाटर कटे हुए हरी धनिया कटे हुई अब इसको हम न्याज करेंगे देखे यह हमारा मिक्स हो गया है और इतना अच्छा कलर आया है टैमेटो ऐसे भी जिसमें पढ़ जाता जिस रिखाने में स्वाद आ जाता है और जब तक नटा दुर्मन लगा रहता है कि यह नहीं अब हम इसके छोटे-छोटे बाल्स बना लेंगे चार पांच बन गए है अब ऐसे हम सारे बाल्स बनाएंगे हमारे बाल्स बनके रेडी हो गया है और अब तेल भी गरम हो चुगा है इसको हम स्लो फेम पे कर देंगे और इसमें हम पकॉड़िया डालना शुरू करेंगे अब कर दो कि अब बहुत जाता नहीं डालेंगे चारी डालेंगे तो कि यह चिपकनी लगता है इसलिए थादा तूरी रोज एक और हम डाल सकते हैं यहां पर इसके ब्राउन होने तक का इंतिजार करेंगे अगर हम कल्ची चुरुआ से लगाएंगे तो तूट जाएंगे इसके थोड़ा अलाल हो जाए तभी हम इसको पड़तेंगे यह हम कल्चना शुरू करते हैं अब इन्याम निकाल देखाने देखिए इसको कि उपर से क्रेंची और अंदर से बहुत ही साफ्ट है खाके देखिए आप कैसा लगे आपको मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और शस्क्राइब करें बाए बाए